दोस्तों ऐसे तो हाइट को बढ़ाने के लिए यूटूपर बहुत से वीडियोस बढ़ी हुई है बड़ उसके बावजूद भी बहुत से लोगों के मन में एक डाउट आता ही रहता है कि क्या हम भी अपनी हाइट को 18 के बाद भी बढ़ा सकते हैं अगर हाँ तो कैसे और नहीं तो क्यों नहीं एंड इसके साथ इसाथ 18 से कम एजवालों के मन में भी एक डाउट रहता है कि हम भी अपनी हाइट को कैसे तीजी से बढ़ा सकते हैं इन्हीं सभी डाउट को किलियर करने के लिए आज किस वेडियो में मैं आपको हाइट से जोड़ी उन सभी चीजों के बारे में फुली एक्स्प्लेइन करूँगा एंड इसके साथ इसाथ कुछ ऐसे टिप्स के बारे में बताऊँगा जिसकी उससे आप भी अपने हाइट को धीरी धीरी करकी इजली बढ़ा सकोगे इसलिए आसक इस वेडियो को आप completely जरूरी देखेगा तो चलिए इस वेडियो को बिना टाइम वेज के बिस्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम समझेंगे कि हमारी हाइट एक्चुल में बढ़ती कैसे है तो मैं आपको बता दू कि हमारी हाइट बेसिकली हमारे बोन्स पर डिपेंड करती है अगर हमारे सरीर की लंबी बोन्स कहें तो लंबी हडिया बढ़ेंगी तो हमारी हाइट आटोमेटी की बढ़ जाएगी अब वो लंबी हडिया होती है स्पाइन, फिबूला, टिबिया, एंड फिमर इन चारों बोन्स के ग्रोफ सरी हमारी हाइट एक्चुल में बढ़ती है क्योंकि इन हडियों के एंड पॉइंट में एक ग्रोफ पिलेट लगा होता है जिससे हम फिसिस के नाम से भी जानते हैं इसी कि उससे हमारी हडियों की ग्रोफ होती है क्योंकि यह ग्रोफ प्लेट एक सौफ्ट काटिलेट से बना होता है जो कि नए चुटे-चुटे बोन्स टिसूस को बनाता रहता है और वो भी एक एज लेमिट तक जो कि है 18 to 20 कई केजस में ऐसा देखा जाता है कि 18 के बाद बहुत से बन्दों की हाइट नहीं बढ़ती है तो उसका में रिजन होता है उनका रूटीन अगर आपकी एज 18 से प्लस हो गई है या उससे कम है और आप भी अपनी हाइट को बढ़ाना चाहते हो तो सबसे पहले आपको अपने रूटीन को मैनेज करना होगा आपको अपने रूटीन को बस्ट करना होगा अगर आप इसे कर सके तो आप भी एपनी हाइट को बहुत जल्दी बढ़ा सकोगे तो जले बागे चलते हैं एंटो टिप्स को देख लेते हैं जिससे आप भी अपनी दिनचरिया को कहें तो अपने रूटीन को बदल कर आप भी अपनी पूरी हाइट को बहुत यल्दी बढ़ा सब होगे तो सबसे पहले टिप्स नूबर वन, डॉन्ट यूज फॉर सुगर दोस्तो अगर आप भी अपने हाइट को बढ़ाना चाते हो तो आपको अपने रूटीन में सुगर को या तो कहें तो चीनी का सेवन कम करना पड़ेगा क्योंकि सुगर में इंसुलीन पाए जाता है जो कि हमारे अवस्टेक हार्मोन्स कहें तो human growth हार्मोन एंड इसके साथ हमारे bones पर negative effect डालता है जिससे हमारी overall body की growth रुख जाती है एंड हमारी भी height नहीं बढ़ती है सो इसलिए आज सही आपको अपने routine में सुगर का यूज कम करना पड़ेगा एंड इसके जगाओ पर जितना हो सके आपको healthy high protein foods का यूज करना पड़ेगा जिससे आपकी पूरी body जादा जादा human growth हार्मोन को release कर सके एंड आपकी भी height बहुत जल्दी बढ़ सके तो next tips number 2 Do daily exercises दोस्तों किसी body को fit and healthy रखने के साथ ही साथ masculinity and height को बढ़ाने के लिए exercise को करना बहुत important माना जाता है बड बहुत से लोग होते हैं जो कि exercise को नहीं करते हैं एंड अपनी height को बढ़ाने में लगे होते हैं तो उनकों में बताना चाहूँगा कि अगर आप अपनी height को बढ़ाना चाहते हो अपने कद को बढ़ाना चाहते हो तो आपको आज सही कम से कम एक गंटे exercise करने ही पड़ेंगी और वो भी ज़्यादा तर hanging exercises जिससे हमारी पूरी body के stretching अच्छे से हो सके और हमारी भी bones की growth जल्दी हो जिससे हमारी height बहुत ही जल्दी बढ़ सके तो next tips number 3 proper sleep दोस्तों अगर आप भी अपने height को बढ़ाना चाहते हो तो आपको रात में कम से कम 8 गंटे की नीद लेना बहुत ही important है क्योंकि रात के समय में ही हमारी height actual में बढ़ती है कहें तो हमारे bones की growth होती है तो अगर आप भी रात को कोई important काम करते हैं या mobile चलाते हो तो आज से ही छोड़ो और कम से कम 8-9 गंटे की नीद जरू लेलो जिससे रात के समय आपकी body proper growth कर सके और आपकी भी height बहुत जल्दी बढ़ सके तो इन tips को आप जरूरी follow करिएगा तो next tips number 4 Change your body posture दोस्तो अगर आप भी अपने height को बढ़ाना चाते हो तो आपको सबसे पहले अपने body posture को सीधा करना पड़ेगा क्योंकि body posture यह है जो कि हमारी body को हमारी bones को एक सीधा direction देता है जिससे हमारी height बढ़ सके बढ़ बहुत से लोग होते हैं जो कि बैठते समय खड़े रहते समय और इसके साथ ही साथ सूते समय भी अपने posture को बिगाड लेते हैं यही थे कुछ ऐसे tips चुकि आपके height को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा help करेंगे तो इन tips को आप ज़रूरी follow करिएगा तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर end करते हैं वीडियो के इसले लगी आप हमें कमेंट में ज़रूरी बताइएगा और अगर आपको यह वीडियो थोड़ी सब्यूस्फ लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करने के साथ ही साथ चैनल को तो ज़रूर सुस्क्राइब करेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए ठेंक यू सो मच